बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने चैनल Eklavya Study Point पे और मेरा नाम है सचिन। और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ क्लास 11th की जो आपकी हिंदी कोर बुक है, वितान बुक से जो चैप्टर है alo aandhari, जिसको beli haldar जी ने लिखा है, इसकी इजी एक्सप्लेनेशन देने वाला हूँ। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो तो इंस्टाग्राम पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। मेरा यूज़र नेम आप सभी के स्क्रीन के सामने लिखा हुआ है। और अगर आप हमारी वेबसाइट पे फ्री नोट्स पढ़ना चाहते हैं तो W W W dot Eklavya study point dot com website को आप विजिट कर सकते हैं। सो, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं, टॉपिक है पारिवारिक चिंता। तो आखिर क्या बताया गया है इसके अंदर, आइए देखते हैं। जो लेखिका है, देखिए लेखिका ने ही अपने बारे में बताया है इस चैप्टर में। लेखिका अपने पति से अलग अपने तीन छोटे बच्चों के साथ किराए के घर में रहती है, ठीक है, पूरी कहानी को समझते हुए चलना, तथा उसे प्रतिक्षण काम ना मिलने की चिंता सताती रहती है। यानी कि पति से अलग रहती है अपने बच्चों के साथ और काम ना मिलने की चिंता उसे सताती रहती है। यदि उसे काम ना मिला तो वह अपने बच्चों का पालन पोषण कैसे करेगी, ये चिंता है। इसी चिंता में वह एक घर से दूसरे घर के काम की खोज में पूरे दिन पूरे दिन यहाँ से वहाँ घूमती रहती है। और वह अपने सभी जान पहचान के लोगों से भी अपने लिए काम ढूंढने के लिए कहती है कि भाई अगर कोई काम हो मेरे लायक तो बता देना। उसे यह भी चिंता रहती है कि महीना पूरे होने पर वह घर का किराया कैसे देगी, ठीक है, उसे इससे कम किराए पर भी कोई घर मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो ये कुछ परिवार की चिंता है। शाम को जब वह घर आती तो आस पड़ोस की औरतें उससे काम मिलने के बारे में पूछती हैं कि क्या कोई काम मिला। काम ना मिलने की खबर सुनकर वह लेखिका को सांत्वना देती हैं कि बहन कोई बात नहीं, मिल जाएगा, मतलब एक तरीके से उसका हौसला बढ़ाती हैं। लेखिका को अकेले तीन बच्चों के साथ रहते हुए देख आस पड़ोस के लोग उसके बारे में तरह तरह की बातें बनाते हैं और उनसे बहुत सारे सवाल पूछते हैं। तुम यहाँ अकेली रहती हो, तुम्हारे पति कहाँ हैं, तुम्हारे स्वामी कहाँ हैं, तुम कितने दिन से यहाँ रह रही हो, तुम्हारे पति कहाँ रहते हैं, क्या करते हैं, तुम अकेली कैसे रह सकोगी। सो ये सारे सवाल उनसे किए जाते हैं। तुम्हारे स्वामी क्यों नहीं आते, तुम्हारे पति क्यों नहीं आते। लोगों की इस तरह की बातें सुनकर लेखिका की किसी के पास जो है खड़े होने और किसी से भी बात करने की इच्छा नहीं करती। समझ आ रहा है कि वो लेखिका का मन ही नहीं करता कि वो फिर किसी से बात करे, इतने सवाल पूछ लेते हैं लोग। लेखिका उसी समय अपने बच्चों को साथ लेकर काम ढूंढने निकल पड़ती है, ठीक है। और फिर आगे देखते हैं काम का मिलना। लेखिका की पहचान सुनील नाम के एक बीस बत्तीस साल के युवक, ठीक है, तीस बत्तीस साल के युवक से होती है। एक दिन वह उसे रास्ते में मिलता है। लेखिका से बातचीत के दौरान उसे पता चलता है कि उसे काम की तलाश है, यानी कि लेखिका काम ढूंढ रही है। दो दिन पश्चात क्या होता है, सुनील लेखिका के घर आता है और उसे अपने साथ एक कोठी में ले जाता है। कोठी का मालिक लेखिका को आठ सौ रुपये महीने पर काम पर रख लेता है। तो फाइनली काम मिल जाता है। लेखिका को उस कोठी में खाना बनाने तथा साफ सफाई का काम मिलता है। उस कोठी में पहले से काम कर रही महिला को हटाकर लेखिका को रखा जाता है, जिस कारण वह महिला लेखिका को भला बुरा कहते हैं। यानी कि जो पहले वहां कोठी में काम कर रही होगी उसको थोड़ा सा बुरा लगता है जब उसको हटाकर और किसी और को रख लिया जाता है।
लेखिका उस घर में प्रतिदिन सुबह आती है और दोपहर तक सारा काम खत्म करके वापस अपने घर चली आती है और अपने घर वापस आकर वह अपने बच्चों को नहलाती है, खिलाती है और उनके भविष्य के बारे में सोचती है कि बच्चों का क्या करना है। जिस मकान में वह रहती थी उसका किराया बहुत ज़्यादा था, जिस कारण वह अन्य दूसरी जगह पर भी काम ढूंढना चाहती है। अब आगे क्या होता है, घर बदलना। लेखिका जिस घर में रहती थी उसका किराया अधिक होने के कारण वहाँ के लोगों की तरह तरह की बातों से भी वो तंग आकर जो महिला है वो आ, सोचती है लेखिका कि अब मैं एक नया घर ढूंढूं। बहुत ढूंढने पर उसे एक नया घर मिल जाता है। उस घर का भाड़ा जो है वो पाँच सौ रुपये था, यानी कि किराया कम था, परंतु शौचालय घर से दूर था। शौचालय दूर होने के कारण उसे कई तरीके की परेशानियों का सामना करना पड़ता है, लेकिन दूसरों को संतुष्ट देख वह स्वयं को भी उनकी भांति ढालने का प्रयास करती है, यानी कि और लोग भी वहाँ रह रहे थे तो एक तरीके से नए घर में भी उसे आस पड़ोस आस पड़ोस वाले जो है तरह तरह की बातें करते हैं, आपके पति कहाँ हैं, आप यहाँ अकेले क्यों रहते हो। फिर अगला टॉपिक है तातुश की आत्मीयता। तातुश कौन है? लेखिका के कोठी मालिक जो है वो काफी सज्जन थे, यानी कि जो कोठी में उनको काम दिया हुआ था जिन्होंने, तो लेखिका की घर के सभी कामों में निपुणता देखकर घर के सभी सदस्य काफी ज्यादा आश्चर्यचकित रह जाते थे कि वो इतना अच्छे से काम करती हैं, और उसके परिश्रमी स्वभाव को देखकर कोठी मालिक को उससे विशेष रूप से आत्मीयता हो जाती है, यानी कि कोठी मालिक उसके प्रति काफी दया दिखाते हैं। एक दिन वह लेखिका से उसके व्यक्तिगत जीवन के बारे में पूछते हैं, यानी कि तुम क्या करती हो, तुम्हारे बाप, भाई, माँ, मित्र, ठीक है, मतलब ये समझो कि मैं तुम्हारा बाप समझ लो या मुझे अपना भाई समझ लो, माँ मित्र जैसा ही हूँ, मुझसे शेयर कर सकते हो, तुम करते क्या हो पूरे दिन। फिर क्या होता है भाई कि भाई तुम कभी स्वयं को अकेला और बेसहारा मत समझना, तुम निश्चिंत होकर मुझे सारी बातें बता सकती हो, और तुम भी मुझे तातुश कहा करो, मेरे बच्चे भी मुझे तातुश कहते हैं, तुम मेरी बेटी जैसी हो और इस घर की लड़की हो तुम। तो मकान मालिक लेखिका को बेबी कहते थे, ठीक है, तब से लेखिका कोठी मालिक को तातुश कहती थी। तो बेबी यानी कि लेखिका, तातुश यानी कि जो कोठी का मालिक है। कोठी मालिक के साथ साथ घर के सभी सदस्यों द्वारा उसके आदर व सम्मान का व्यवहार किया जाता था उसके साथ, ओके। और एक दिन लेखिका उस कमरे में सफाई कर रही थी, जिसको डस्टिंग कहते हैं इंग्लिश में, जिसमें से सफाई धूल मिट्टी बाहर निकाली जाती है, जिसमें ढेर सारी किताबें अलमारी में रखी थी। उन किताबों में से एक बांग्ला की किताब निकालकर वह उसे पलट पलट कर देखने लगी। तभी तातुश वहां आ जाते हैं। तातुश द्वारा पूछने पर वह बताती है कि वह छठी सातवीं तक ही सिर्फ पढ़ पाई थी। तातुश लेखिका के पढ़ने के बारे में जो उनको पता चलता है कि भाई शौक है, तो उसे तस्लीमा नसरीन की किताब और एक कॉपी और एक पेन देता है और फिर उसे पढ़ना लिखना आरंभ करने के लिए प्रोत्साहित करते हैं कि भाई तुम पढ़ो लिखो। तातुश बेबी को कहते हैं, यानी कि लेखिका को। काम की अधिकता के कारण भाई लिखना पढ़ना तो मुश्किल था, परंतु लेखिका तातुश के प्रोत्साहन के अनुसार दी गई किताब, कॉपी और पेन को लेकर अपने घर आ जाती है और अपनी जो भी जीवन में घटनाएं होती हैं, जो यादें थी उसकी, उसको लिखना शुरू कर देती हैं। वह शौक धीरे धीरे आदत में बदल जाता है, लिखने की आदत बन जाती है लेखिका को।
फिर क्या हुआ भाई, लेखिका का अकेले अपने तीन बच्चों के साथ रहना समाज के लोगों को अखरता था। ये तीन बच्चों के साथ कैसे रहती है, जहां वह रहती है वहां के लोग उसे अभद्र व्यवहार करते थे उसके साथ। लेखिका जो है निडरता और संयम बनाते हुए उस दुर्व्यवहार को भी सह लेती थी। ओके, एक दिन जहां वह रहती थी उसके मकान मालिक का बेटा उसके घर आकर बैठ जाता है और वहां से जाने का नाम नहीं लेता। लेखिका उसके आंतरिक तुच्छ विचारों को भली भांति जानती है, इसलिए मन ही मन वह उस घर को भी जल्दी से जल्दी खाली करने का निर्णय लेती है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि लेखिका के जीवन में कितने संघर्ष चल रहे हैं। एक दिन लेखिका काम से घर लौटती है तो उसे अपने बच्चे रोते हुए और घर टूटा हुआ सारा सामान बिखरा बिखरा दिखाई देता है। यह सब देखकर वह भी रोने लगती है। और लेखिका के घर के अतिरिक्त तो और भी घरों को तोड़ा गया था, परंतु उन घरों में कोई ना कोई मर्द था, इसलिए वह अपना सामान इकट्ठा करके नए घर की तलाश में निकल गए थे। हुआ क्या भाई, लेखिका अकेली कहाँ नया घर ढूंढती, जबकि वह तो अकेली थी और इतनी जल्दी जल्दी नया घर पाना मतलब ढूंढ पाना भी मतलब बहुत मुश्किल था मिलना। लेखिका इन सब कारणों के चलते पूरी रात बच्चों के साथ खुले आसमान के नीचे बिताती है। लेखिका को दुख था कि उसके दोनों भाई उसके आसपास ही रहते हैं और उन्हें लेखिका के बेघर होने का मालूम था, फिर भी वे उसकी सहायता करने नहीं आए। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि कोई अपना नहीं है जो मदद करे। फिर क्या होता है, तातुश को लेखिका के बेघर होने का पता चलता है तो वह उसे तुरंत अपने घर में आश्रय मतलब देते हैं, ठीक है, आश्रय देते हैं। और उसके बाद इस प्रकार वह तातुश के घर में रहने लगती है, ठीक है। और तातुश के घर में लेखिका और उसके बच्चों को जीवन की सभी सुख सुविधाएं सब मिलने लगते हैं। भाई तातुश तो अच्छे आदमी थे। तातुश लेखिका और उसके बच्चों का पूर्ण रूप से ध्यान रखते थे तथा बीमार पड़ने पर दवाई वगैरह भी दिलवा दिया करते थे। और तातुश का ये जो व्यवहार था, सद्व्यवहार देखकर लेखिका बहुत आश्चर्यचकित रह जाती थी। लेखिका का बड़ा लड़का किसी अन्य जगह काम करता है और दो महीने से उसकी कोई खोज खबर ना मिलने पर वह उदास रहती है, ठीक है। फिर क्या होता है, तातुश द्वारा बड़े लड़के को खोजकर लेखिका से मिलवाया जाता है। तातुश यहाँ भी मदद करते हैं भाई। तो तातुश उस लड़के को पास में ही काम दिलवाते हैं जिससे लेखिका उससे आसानी से मिल सके लड़के से। और लेखिका तातुश के उपकारों को देख सोचती है कि तातुश पिछले जन्म में उसके पिता रहे होंगे, यानी कि तातुश में उनको अपना पापा या अपने पिता देखने को मिलते हैं। लेखिका को अब किताब अखबार पढ़ने और लेखन कार्य वगैरह में इंटरेस्ट आने लगा। तातुश उसके लेखन की फोटोकॉपी अपने पास रख लेते हैं और उसे अपने मित्रों को भेज देते हैं। इस तरह ताश के साथ साथ उनके मित्रगण भी लेखिका के लेखन से प्रभावित होते हैं, ठीक है, और निरंतर उसका उत्साह बढ़ाते रहते हैं। यानी कि तातुश और जितने भी लोग थे वो सारे क्या करते हैं कि भाई उसको और ज़्यादा मोटिवेट करते हैं कि और लिखो। लेखिका तातुश के मित्र को जेठू यानी कि पिता का बड़ा भाई या ताऊ की तरह तथा शर्मिला को दी कहकर संबोधित करती हैं।
जेठू लेखिका को आशापूर्ण देवी नाम की प्रसिद्ध लेखिका का उदाहरण देकर उसका हौसला बढ़ाते हैं और तातुश के छोटे लड़के अर्जुन के दो मित्र भी वहां आकर रहने लगे, परंतु उनके अच्छे व्यवहार से लेखिका उनके काम को खुशी खुशी करने लगती है। यानी कि काफ़ी अच्छा व्यवहार जो है वो सभी करते थे भाई, ठीक है। वहाँ पे उनके साथ तातुश ने सोचा सारे दिन काम करने के बाद लेखिका थक जाती होगी, तो उसने लेखिका से रोजाना शाम के समय पार्क में बच्चों को घुमा लाने के लिए कहा कि भाई शाम शाम में क्या किया करो कि भाई बच्चों को घुमा आया करो जिससे बच्चों का दिल बहल जाए। तो अब वह पार्क में भी जाने लगती हैं। पार्क में नए नए लोगों से उनकी मुलाकात होती है। लेखिका की पहचान एक बंगाली लड़की से हुई जो जल्दी ही अपने घर चली जाती है और फिर लेखिका को वह पार्क में कभी नहीं मिलती। लोगों के दुर्व्यवहार के कारण लेखिका पार्क में भी जाना छोड़ देती है। यानी कि बहुत ही ज़्यादा अत्याचार हो रहा है यहाँ पे लेखिका के साथ में। एक दिन लेखिका के पिता उससे मिलने आते हैं और लेखिका द्वारा अपने पिता से माँ के बारे में पूछने पर उसे पता चलता है कि उसकी माँ का निधन हो गया। भाई वह रोने लगती है क्योंकि उसके भाई व भाभी ने तो माँ की खराब तबीयत और निधन के बारे में जानते हुए भी लेखिका को कुछ नहीं बताया और अंतिम समय में अपनी माँ से वो मिल भी नहीं पाई। तो लेखिका के बाबा उसके लिखने पढ़ने तथा उसके जीवन के सुख को देखकर निश्चिंत हो जाते हैं कि भाई मेरी बच्ची खुश है, और जाते जाते उसे अपना और अपने बच्चों का ध्यान रखने की सलाह देते हैं। लेखिका के पिता पहले उसकी कोई खोज खबर नहीं लेते थे, परंतु अब वह उसका हाल चाल जानने के लिए फोन करने फोन वगैरह करते हैं। लेखिका की पत्रों के माध्यम से कोलकाता में जेठू और शर्मिला दी तथा दिल्ली में रमेश बाबू से घनिष्ठ मित्रता हो जाती है, ठीक है। और उसे आश्चर्य होता है कि उसके साधारण से लेखन को इतना पसंद किया जा रहा है। यानी कि ये सब वो लोग हैं जो लेखिका के लिखे हुए हर चीज़ को पसंद करने लगे थे। शर्मिला दी उससे व्यक्तिगत संबंध रखती है और लेखिका से उसकी पसंद नापसंद के बारे में भी पूछती रहती है। लेखिका सोचती है कि यदि तातुश उसे ना मिले होते तो भाई ऐसी जीवन ऐसी जिंदगी नहीं मिल पाती, वो इधर उधर दर बदर भटकती रहती और ना इतनी वो फेमस हो पाती, क्योंकि तातुश ने ही उसको मोटिवेट किया था लिखने के लिए। लेखिका का जीवन तातुश के घर में आकर बदल गया था और उसे जीवन में नई दिशा मिल गई और उसका बड़ा लड़का उसके पास ही दूसरे घर में काम पर लग चुका था। दोनों छोटे बच्चे स्कूल जा रहे थे। लेखिका खुद भी लेखिका बन गई थी, ठीक है। पहले उसे लगता था, इसका पूरा नाम बेबी हालदार था, ठीक है। और पहले उसे लगता था कि वह अकेले संसार में कैसे अपना अस्तित्व मतलब बचा कर रख पाएगी, बना पाएगी, परंतु तातुश और उनके जो मित्र थे उन्होंने काफ़ी प्रोत्साहन दिया और काफ़ी ज़्यादा उनको सपोर्ट किया, तो जिसकी वजह से वो आगे बढ़ी। अंततः एक दिन वो भी आता है जब उसकी लेखन कला को एक पत्रिका में स्थान मिलता है, भाई मैगजीन में छप जाती है। पत्रिका में उसकी रचना को alo aandhari बेबी हालदार शीर्षक से छापा जाता है, जो आप एक किताब में आप चैप्टर पढ़ रहे हो। अपने लेखन को पत्रिका में छपा देख लेखिका को बहुत खुशी होती है। तातश के प्रति जो प्रेम था, जो कृतज्ञता होती है, जो थैंक यू करने की जो भावना है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और वो तातुश के पैर छूकर आशीर्वाद लेती है। सो इसी के साथ यहीं पे हमारा चैप्टर खत्म होता है। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं वीडियो कैसी लगी और वीडियो को शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी।